object oriented programming using c++, subject क अनाम क्या है, object oriented programming using c++, subject code 22316, सडिक किसका subject नहीं है, computer and IT group में, ये subject है, wherever आप check कर लो, आपको ये code रहेगा, semester 3 में है, ice cream, third semester, और MSVTें ये अंडर, इसके बारे में तोड़े बात कर रहाँ, इसका जो PDF IMP available है, अपने application पे available है उसको access को रो, सबसे पहले में बताऊंगा मीचे description में application का link दे दूँगा उसके बाद मैं chapters के बारे में कुछ बताता हूँ 5 chapters है total इसमें principles of object oriented programming मतलब इसमें object oriented programming क्या होता है, इस chapter में बताया जाएगा classes and object, object oriented programming का part होता है, classes होते हैं object होता है, उसके बारे में देखा जाएगा inheritance एक नाम की चीज होती है तो एक class, दूसरे class को inherit कर सकता है, वो है third chapter खोरते हैं pointers बरवर address को point करने के लिए polymorphism in C++ and working with files मतलब कोई भे file जो बोलते हो आप computer में notepad वगरा open करते हो file ही बोला जाते है, उसमें content कैसे add करते हैं, program में कैसे load करते हैं वो सिखा ले, तो in short इसमें ये 5 chapters हैं और मैंने इसका एक analysis करके, मैं आपको बता रहा हूँ 70 mark का दो paper होता है final वाला उसमें 30 और 42 category मैंने बनाए ये 30 mark का क्या है sir इसको मैं बोलूँगा theory इसको मैं बोलूँगा theory theory मतलब क्या असर आएगा इसमें definition, syntax syntax बताओ किसी चीज़ का definition बताओ difference बताओ, object oriented program में और procedure oriented program में क्या difference है बताओ अरब theoretical आएगा लेकिन 40 mark का क्या है रहा है इसले इतना बड़ा programs 40 mark लगबग 40 mark का programs आता है 5 और 6 question तो 6-6 mark के 4 question आपको करने, मतलब 5 question में 6 mark के 2 question 6 question है 6-6 के 2 मतलब 12 और 12, 24 वो दो पूरे program भी होता है उसके पहले भी programs होते है 4 mark के program, 6 mark के program और और कभी 4 mark मतलब marking के system में आपे fix नहीं है, यह program 4 को पूछा जा सकता है अगले paper में अगले साल वही question, वही program 6 mark के लिए पूछा जा सकता है लेकिन programs are very important theory का preparation तो हम कर सकता है सर, रट रट के कर लेंगे याद रखेंगे, लिख लिख के याद रखेंगे technical term से concept understand हुआ है तो वैसे याद में रह जाएगा लेकिन programs का कैसे करेंगे studying, practice program में सबसे पहले logic और उसके बाद practice logic development और practice कैसे होगा सर्ये एक ही चीज़ है computer लेलो computer laptop जो भी है, desktop आपके पास practice चलो करो छोटे सी छोटे program से start करो और पुरा practice करो अगर जितने भी programs में ने दिये हैं IMP course में उतने भी आप अगर logically खुद से बना पाते होना तो उसके type का कोई भी program वाज़ए आप कर लोगे यह mathematics की जैसा है एक problem stepwise solve किया तो number change हो गया तो दूधरा problem भी कर सकोगे आप तो same है प्रोग्राम में रटना नहीं होता है practice is important logic build करना पड़ता है तो उस तरीके से आपको type कर करके programming का करना है चालू करो एक हपते से ज्यादा का time है आप तो पास चालू करो रोज प्रोग्राम करना शाइड़ बाइस हैट तो उतने IMP programs कर लो तो यह part कौन से हमार है यहाँपर यह program से course को access कर लो अभी क्या अभी study चालू करना है scoring subject है फिर से बोल टो program से एक बार आ गया तो आ गया आपको ठीक है तो फिर से एक बार all the best मेरी तरब से